इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे MS Excel में डिफरेंस तरह के चार्ट जो हम पाई चार्ट बार्चार्ट किस तरह बना सकते हैं यह MS Office Computer Course का अमारा और एक वीडियो है जिससे आप YouTube पर घर बेटे MS Computer Course सिख पाएंगे जिसमें 3C, 3C Plus आप घर बेटे ही सिख पाएंगे Office Course में आप देख पाएंगे तो चलिए आते सीथे पॉइंट पर और शुरू करते वीडियो यह वीडियो आप देख रहे है Easy Life for All YouTube चैनल पर अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइब करें शेर करें और हमारी चैनल को सब्स्राइब परना ना भूले ऐसे वीडियो हम और आपको सुझाव हो तो कमेंट में जरू करें ऐसे वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे तो चलिए आप देख सकते हैं यह मार्स इट है हर चार्ट की अलग-अलग तरह के डेटा के लिए अलग-अलग चार्ट बना जाता है चार्ट वह चीज जो ते जिसके आप इसीली अप डाउन एक ही नजर में समझ सकते हैं अगर आप डेटा को देखने जाएंगे तो आपको ज्यादा इनलेशिस करने पड़ेगा चार्ट को देखके यह की नजर में आप समझ पाएंगे कितना आप डाउन हुआ है तो इस ताइप के डेटा के लिए हम यह चार्ट हमारा इंसर्ट मेनू में चार्ट डिफरेंट तरह के मिल जाएंगे आपको तो इसके लिए इंसर्ट मेनू का प्रयोग किया जाएगा और हमें यहां में यह डेटा सिलक कर लेता हूं यहां सिरियल नंबर को सिलक करने की कोई जरूरत नहीं हमारा नेम और यह सब्जेक्ट और यह मार्क यह तीन हमारे इंपोर्टन फेक्टर है चार्ट के हमारे इंपोर्टन डेटा है तो इसे मैंने सि तो यहां पर टूडी देखे मैंने जैसे डेटा सिलेक्ट किया ओधा चार्ट पर क्लिक किया चार्ट बन गया यहां आप देख सकते हैं यहां नीचे नेम आ गया है कोहली, सर्मा, कुमार, चहल, द्रविड और यहां जीरो से अंडर्ड मार्क्स आ गए हैं और यहां हिस्ट्र जो कलर कर रहा है, ब्लू कलर हिस्ट्री के लिए, रेड इंगलेश के लिए और ग्रीन मेस्ट के लिए तो इस तरह आप चाट बना सकते हैं यहां आप चाट का देखे हैं यहां जैसे चाट बना एक दिजाइम मेनुत digging आ इसमें चाट लेआउट यहां आ गिया तो यहां आ इस तरह का नहीं रखेंगे, अगर आपको जो भी ठीक लगता था, उस तरह का आप रख सकते हैं, डिजाइन में जाके, चार्ट लेाउट में आप रख सकते हैं, देखिए मैं यहाँ यह रखता uh, तो यहाँ चारट टाइटल, एक्सिस टाइटल, एक्सिस टाइटल, यहाँ लिख सकते के यह किस के मार्क है यह student name है तो यहां student name यहां लिख सकते जिससे हमको आसानी से पता लग चले के यह कौन सी detail है यह थोड़ा हमारा अलग तरह का हो गया है हम यह ले लेते देखिये यहां आपको थोड़ी और ज़्यादा detail line के साथ मिलेगी किसके कितने मारक है यहां arrow ले जाएंगे तो भी आपको पता चल जाएगा कि यह student के में कोहली के 76 मारक है तो इस तरह आपको पता चल जाएगा यहां आप चार्ट टाइटल भी दे सकते यहां मैंने student name लिखा इस तरह आप यह चार्ट टाइटल भी दे सकते हैं हम अगला चार्ट यहां लेवाउट में आप यहां चार्ट टाइटल है यहां एकसी से इस तरह यह सब फॉंक्शन भी आप यूज़ कर पाएंगे और यहां फॉर्मेट में भी आप उसके कलर है आईट है वो सब चेंज कर पाएंगे तो यह प्रकार के डेटा के लिए आपको यह बारचार्ट अच्छा रहेगा तो कॉलं चार्ट ठीक है और यहां लाइन चार्ट है फाई बारचार्ट जो कॉलं की तरह है लेकिन हरिज़ोंटल ही है तो हम दूसरे टाइप के डेखा है अभी आपने देखा चुना हुआ जिसमें BJP को 99 Congress को 77 गुजराद में जो चुना हुआ उसके बाद कर रहा है और अगर इस टाइप का डेटा है तो आपने मियूस पेपर में देखा होगा इसके लिए ज्याधा तर पाई चाट का यूज करते तो हम यह डेटा सिलेक्ट कर लेते और यहां पाई चाट पे क्लिक करते टूड़ी ले लेते देखिए यहां चाट को देखते ही पता चल जाएगा कि यह जो ब्लू है बीजे भी उसको सबसे ज्यादा सीटे मिली हुए अगर डेटा में यह ज्यादा नुमेरिकल डेटा हुआ तो आपको अंक का डेटा हुआ तो आपको सोचना पड़ेगा लेकिन चार्ट देखने से आपको इसली बता चल जाएगा अधर को सिंट 6 सीटे है उसका कलर ग्रीन है यहां रेड में 42 परसंट है यहां आप देखिए यह लियाउट में इसे क्लिक करेंगे तो यह परसंटेट के हिसाब से बताएगा तो अगर आपके पास इस तरह का डेटा है तो आप पाई चार्ट भी यूज़ कर सकते हैं आपके जो स्टूडन्ट है या जो कोई प्रोजेक्ट बना रहे है या कोई अपने बिजनेस के लिए भी डिफरेंट तरह के डेटा के लिए कौन सा चार्ट शूटेबल रहेगा इ इसके लिए हम कौन सा रही से मैंने सिलेक्ट किया हुआ है और यह लाइन चार्ट मैंने लिया है यहां से आप देख सकते हैं लाइन चार्ट में डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन है तो इसके लिए लाइन चार्ट सूटेबल रहेगा तो मैंने यह लाइन चार्ट लिया यहां ओरिजंटल में देखें, यहां हम टाइटल ले सकते हैं, तो मैं यहां मन्थ लिख दूँगा, जिससे आपको आडिया लगदाए कि यह मन्थ है, और यहां में टाइटल एक्सिस, में वर्टिकल यानि वाइ अक्सिस पे, इसमें भी तीन प्रकार के आप ले सकते हैं, ओ तो आप देख सकते हैं, मैंने इसे मिटा दिया, यहां हम डेख दिया, तो अगर इस तरह का आपका डेटा है, तो आप यह चाट भी यूज कर सकते हैं, आप डेटा के मुताबिक, जो आसानी से, यहां हम देख सकते हैं, जानवी और में सबसे कम 5000 का सेल हुआ है, जो मार्च में सेल अमारा काफी बड़ा है जो 20,000 तक गया है तो इससे अमारा पता चल जाएगा कि कितना सेल कौन से महीने में हमारे ज्यादा इनकम हुई है तो यह चार्ट का बेसिकली वही भंगसान है तो अगर आपको आपको